नमस्कार दोस्तों, tricky guru amit gupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, यूपी पुलिस की आगामी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए calendar का ये क्लास टू है, जिसमें हम लोग जानेंगे कि लीप वर्ष के सभी समस्याओं का समाधान एक ट्रिक से कैसे किया जा सकता है। यानी लीप वर्ष के प्रश्नों में कई तरह के छात्रों को कई तरह के कंफ्यूजन होते हैं अपने अपने, तो इन सभी कंफ्यूजनों को समाप्त कर देगा आज का यह एक छोटा सा ट्रिक, जिसे आप आसानी से समझ पाएंगे और अप्लाई भी कर पाएंगे आगामी यूपी पुलिस की परीक्षा में। तो आइए एकदम फंडामेंटल तरीके से, बिल्कुल आराम से, साइकोलॉजिकल तरीके से, स्टेप बाय स्टेप हम लोग इन बातों को समझते हैं। लेकिन इन, इस लीप वर्ष वाले जानकारी में हम लोग फालतू जानकारी नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ वही जानकारी समझेंगे जो कि आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी होगा। इसमें हम लोग पूरा विस्तार से नहीं समझेंगे कि सूर्य और पृथ्वी की गति के हिसाब से लीप वर्ष कैसे एक दिन ज्यादा क्यों होता है, कैसे होता है, ये सब कुछ नहीं जानते हुए सिर्फ महत्वपूर्ण जानकारी को हम लोग देखते हैं जो कि हमारी परीक्षा के लिए जरूरी है। क्योंकि हमें टीचर नहीं बनना है calendar का, हमें सिर्फ उतना ही जानना है जो कि परीक्षा के लिए अनिवार्य है। तो लीप वर्ष और साधारण वर्ष, तो सामान्य वर्ष की यह परिभाषा है जो कि ज्यादातर वर्ष सामान्य वर्ष ही होते हैं। साधारण वर्ष तीन सौ पैंसठ दिन का होता है, आप सब लोग भी जानते हैं। साधारण वर्ष तीन सौ पैंसठ दिन का होता है, जिसमें कि फरवरी जो है वो अट्ठाईस की होती है। बस कॉमन सी बात है। साधारण वर्ष जो होता है तीन सौ पैंसठ दिन का होता है और फरवरी इसमें अट्ठाईस दिन की होती है। और लीप वर्ष, इसी को हिंदी में अधिवर्ष कहता है, तो इसको भी आप रटे रहिएगा। अधिवर्ष मतलब सोचिएगा अधि यानी अधिक वाला वर्ष। ये तीन सौ पैंसठ दिन का है, ये तीन सौ छियासठ दिन का है, यानी इससे एक दिन ज्यादा है ये, तो अधिक वाला वर्ष। क्योंकि एक बार परीक्षा में प्रश्न पूछ दिया था अधिवर्ष में कितने दिन होते हैं, तो कुछ छात्रों को अधिवर्ष का मतलब नहीं समझ में आया, इसलिए वो प्रश्न सही नहीं कर पाए। तो आप रट लीजिए, अधिवर्ष का मतलब लीप वर्ष होता है। तो लीप वर्ष तीन सौ छियासठ दिन का होता है। इस वर्ष फरवरी अट्ठाईस के बदले उनतीस दिन की होती है, यानी एक दिन इसमें इजाफा हो जाता है, एक दिन बढ़ जाता है। क्यों बढ़ जाता है, कैसे कैसे क्या है, इतना जानना आपको जरूर नहीं है। और फिर उसके बाद लीप वर्ष सामान्यतः, सामान्यतः यानी कि हमेशा नहीं, हंड्रेड परसेंट नहीं, सामान्यतः या अधिकांशतः प्रत्येक तीन वर्ष के बाद, कुछ लोग कहते हैं कि लीप वर्ष चार वर्ष बाद आता है, नहीं, लीप वर्ष प्रत्येक तीन साल के बाद, या हम कह सकते हैं कि प्रत्येक चौथा वर्ष लीप वर्ष होता है। प्रत्येक तीन वर्ष के बाद लीप वर्ष आता है, या ये बोलिए कि प्रत्येक चौथा वर्ष लीप वर्ष होता है। सामान्यतः, प्रत्येक नहीं हम लोग कह सकते हैं, प्रत्येक नहीं, सामान्यतः प्रत्येक वर्ष, क्योंकि कभी-कभी शताब्दी वर्ष भी आते हैं जो कि लीप वर्ष नहीं होते हैं। तो लीप वर्ष में ढेर सारा कंफ्यूजन है, इतना तो आप समझ लीजिए, समझ, समझ लिया होगा कि सामान्य, सामान्य वर्ष ही ज्यादा आते हैं और तीन वर्ष के बाद आने का मतलब वो कम आता है, वो लीप वर्ष होता है और वो तीन सौ छा-, तीन सौ छियासठ दिन का होता है, इसमें फरवरी उनतीस दिन की होती है।
क्योंकि माह में दिनों की गणना करने के लिए सबसे पहले हमें लीप वर्ष जानना ही पड़ेगा, क्योंकि लीप वर्ष तभी हम लोग माह की गणना करते समय फरवरी 28 का लगाएं या 29 का जोड़ें, ये हमें तभी पता होगा जब हम लोग लीप वर्ष जानते रहेंगे। इसलिए सप्ताह में दिनों को ज्ञात करने के बाद अगला मैंने लाया है लीप वर्ष, क्योंकि लीप वर्ष जानने के बाद ही हम लोग सीखेंगे कि एक माह में दिन कैसे ज्ञात करते हैं। तो लीप वर्ष की पहचान क्या होती है, तो देखिए लीप वर्ष की पहचान, ऐसे वर्ष, और यहां पर कोष्टक में धीरे से लिख दिया गया शताब्दी वर्ष को छोड़कर, ऐसे वर्ष जो चार से, ये महत्वपूर्ण जानकारी, इसी को कुछ छात्र सिर्फ इतना ही जानते हैं कि जो वर्ष चार से पूरा पूरा विभाजित हो जाए लीप वर्ष होता है, जबकि ये गलत परिभाषा है। ऐसे वर्ष जो चार से पूर्णतः विभाजित हो जाए वो लीप वर्ष होते हैं। तो सही बात है, सामान्यतः सामान्यतः ऐसा होता है कि जो वर्ष चार से विभाजित होते हैं वो लीप वर्ष होते हैं, लेकिन यहां पर लिखा है शताब्दी वर्ष को छोड़कर, यानी सभी शताब्दी वर्ष जो होते हैं वो जरूरी नहीं है कि लीप ही वर्ष हो। आप मेरे एक एक शब्द पर ध्यान दीजिएगा। जैसे वैसे समानता की बात करें, समानता जो ऐसे वर्ष जो चार से विभाजित हो जाते हैं लीप वर्ष होते हैं, जैसे 2012 चार से पूरा पूरा विभाजित हो जाता है इसलिए ये लीप वर्ष है। 2016 चार से पूरा पूरा विभाजित हो जाता है इसलिए लीप वर्ष है। 2024 चार से पूरा पूरा विभाजित होता है, हो जाता है इसलिए लीप वर्ष है। 2028 भी इसी तरह से 1980 भी चार से विभाजित हो जाता है पूरा पूरा, इसलिए लीप वर्ष है। वैसे जब आपको चेक करना हो तो चार से विभाज्यता का नियम यह है कि किसी भी अंक का अंतिम दो अंक चार से अगर विभाजित हो जाए तो पूरा पूरा अंक, चाहे वो चार अंक का हो, पांच अंक का हो, छह अंक का हो, वो पूरा पूरा अंक भी चार से जरूर विभाजित होता है। जैसे 16 चार से विभाजित हो गया तो 2016 भी चार से जरूर विभाजित होगा। 24 चार छह चौबीस चार से विभाजित हो गया तो 2024 भी चार से विभाजित होगा। चार सात अट्ठाईस चार से विभाजित हो गया तो ये पूरा पूरा साल 2028 भी चार से जरूर विभाजित होगा। 80 चार दूना के आठ, बीस चौके अस्सी, ये भी कट गया, यानी कि पूरा पूरा वर्ष चार से जरूर विभाजित होगा। यानी चार से विभाज्यता का नियम है कि अंतिम दो अंक चार से पूरा पूरा कट जाए तो पूरा अंक चार से जरूर कटता है, या अंतिम अंक लास्ट में डबल जीरो हो तो भी वो अंक चार से जरूर विभाजित होता है, ये नियम है। तो अंत में डबल जीरो दिखाई दे तो आप समझ लीजिए कि वो चार से वो अंक जरूर कटेगा। अंतिम दो अंक चार से कट जाए तो समझिए पूरा पूरा अंक चार से जरूर कटेगा। यानी जब आप लीप वर्ष की जानकारी चेक करते रहेंगे तो आप सिर्फ दो अंक कटाकर भी चेक कर सकते हैं, आपका थोड़ा सा समय जो है वो बच जाएगा। अब देखिए नोट में क्या लिखा है समझाने के लिए, जो छात्र नहीं समझ पाते हैं कि शताब्दी वर्ष किसे कहते हैं, तो मैं समझ सकता हूं छात्रों की अपनी छोटी छोटी अलग अलग समस्याएं होती हैं। मैं कोशिश करता हूं कि हर छात्र की हर तरह की समस्या हल हो सके। और इसके अलावा भी अगर कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, समस्या चाहे जितनी छोटी हो या बड़ी हो उसका समाधान करने का मैं प्रयास करूंगा। तो शताब्दी वर्ष किसे कहते हैं, ये यहाँ पे समझाने की कोशिश किया गया साधारण शब्दों में कि जिस वर्ष के अंत में दो शून्य दिखाई दे, यानी इसकी तरह दो शून्य दिखाई दे जिस भी साल के अंत में, या तीन शून्य भी दिखाई दे जाए, यानी कम से कम दो शून्य जिस साल के अंत में दिखाई दे तो वो शताब्दी वर्ष का है। शताब्दी का मतलब ही है सौ। जैसे कभी शुरुआत हुआ होगा तो सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ या सोलह सौ डबल जीरो दिखाई दे रहा है, यानी कि ये शताब्दी वर्ष है। सत्रह सौ लास्ट में डबल जीरो यानी ये शताब्दी वर्ष है। अठारह सौ इसके लास्ट में डबल जीरो यानी शताब्दी वर्ष है। इसी तरह से उन्नीस सौ शताब्दी वर्ष है, यानी कि जिस वर्ष के लास्ट में डबल जीरो दिखाई देता है वो शताब्दी वर्ष उसको आप कह सकते हैं। अब लीप वर्ष की पहचान, यानी कि दिया गया वर्ष calendar में बार बार जरूरत पड़ेगा कि दिया गया वर्ष लीप वर्ष है या साधारण वर्ष है, ये जानने की जरूरत आपको बार बार पड़ेगी। तो पहले मैं मैंने आपको विस्तार से मैं समझा दे रहा हूं क्या क्या बातें, उसके मैं बाद में ट्रिक भी बताऊंगा जिससे आप चुटकियों में पकड़ पाएंगे कि दिया गया वर्ष शताब्दी वर्ष है या लीप वर्ष, यानी इन सबका मैं कंक्लूजन कर दूंगा छोटे से ट्रिक में। तो देखिए अभी तो बताया गया पहले नियम में, यहां पर पहले नियम में देखिए ये पहला नियम है। पहला नियम यह है कि ऐसे वर्ष जो चार से पूरा पूरा विभाजित हो जाए वो लीप वर्ष होते हैं। और नियम दो में क्या कह रहा है कि शताब्दी वर्ष लीप वर्ष नहीं होते, भले ही वो चार से पूर्णतः विभाजित हो जाए। यानी शताब्दी वर्ष लीप वर्ष नहीं होते, भले ही वो चार से विभाजित हो जाए। पहले तो कह रहा है चार से विभाजित होने वाले वर्ष लीप वर्ष होते हैं, अब कह रहा है कि चार से विभाजित होने वाले कुछ साल ऐसे भी हैं जो चार से कटने के बावजूद भी लीप वर्ष नहीं होते हैं, जैसे कि शताब्दी वर्ष, जैसे सत्रह सौ डबल जीरो है तो जरूर ये नियम है कि चार से कट जाएगा। देख लीजिए काट के भी, चार चौके सोलह, एक बचा, चार दूना के आठ, दो बचा चार पांच बीस, यानी पूरा पूरा कट गया चार से। लेकिन इसके बावजूद भी हम लोग ये नहीं कहेंगे कि ये लीप वर्ष है, क्योंकि ये शताब्दी वर्ष है। कहा जा रहा है कि शताब्दी वर्ष लीप वर्ष नहीं होता है, यानी सामान्यतः कहा जा रहा है कि जिसके लास्ट में डबल जीरो आ रहा है वो कह रहा है कि ये लीप वर्ष नहीं होता, लेकिन यहां पर लिखा है चार सौ के गुणज को छोड़ के, यानी चार सौ, चार आठ सौ, चार तीन बारह सौ, चार चौके सोलह सौ, चार पांच बीस सौ, इसको छोड़ करके। देखिए यहाँ पे दो बातें आगे आप कंफ्यूज हो सकते हैं। पहला बात इसने कहा कि चार से जो विभाजित होगा वो लीप वर्ष होगा। फिर कह रहा है कि जो चार से कुछ कुछ साल ऐसा भी है जो कि विभाजित होने के बावजूद भी, विभाजित होने के बावजूद भी लीप वर्ष नहीं होगा। अब कह रहा है कि 400 के गुणज लेकिन विभाजित, अगर 400 से जो अंक विभाजित हो रहा, हो रहा है यानी या 400 का गुणज है वो लीप वर्ष होगा। अब देखिए अगला, 400 से पूर्णतः विभाजित होने वाले, तीसरी जानकारी है कि 400 से पूर्णतः विभाजित होने वाले वर्ष लीप वर्ष होंगे। जैसे पहले तो कहा था शताब्दी वर्ष, दूसरी जानकारी में कि लीप वर्ष नहीं होते, यानी जिसके लास्ट में डबल जीरो आता है वो लीप वर्ष नहीं होता। फिर तीसरी बात कह रहा है कि जो जिसके लास्ट में डबल जीरो आए और वो चार से नहीं बल्कि 400 से अगर कट जाए तो वो लीप वर्ष होता है, यानी 400 से अगर ये कट जाए जो कि कट ही जाएगा, तो ये लीप वर्ष होगा, ये भी कट जाएगा 400 से, तो ये भी लीप वर्ष होगा, ये भी चार से कट जाएगा, ये भी चार से कट जाएगा, 400 से कट जाएगा, तो ये सब क्या होगा, लीप वर्ष होगा। तो सारे कंफ्यूजनों को अगर आप नहीं भी समझ पा रहे इस समय क्या बता रहा हूं, तो आपको समझने की जरूरत नहीं। अब तक मैंने जितना बताया उसका निचोड़ बस इतना ही है। अब तक मैंने जितना बताया है अगर आपको नहीं भी समझ में आ रहा होगा तो भी कोई बात नहीं, समझ लिया तो अच्छी बात है, नहीं समझ में आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। बस आप इतना ही समझ लिए, सुपर फास्ट ट्रिक मैंने बताया बनाया सिर्फ आपके लिए कि लीप वर्ष अगर आपको ज्ञात करना है तो बस इतना ही याद रखिए कि चार से या 400 से कटाकर चेक करना है। लीप वर्ष कोई भी दिया गया वर्ष, जैसे दे देगा 2016, 2021, 1901 या 1725, कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी, या दे देगा सौवीं शताब्दी या पहली शताब्दी, इसमें कुछ भी दे दे, एक्स वाई जेड कोई भी साल दे दे, और अगर आपको ये पता करना हो कि ये साल लीप वर्ष है या साधारण वर्ष है, यानी 365 वाला दिन है या तीन सौ छियासठ दिन वाला, वाला वर्ष है, तो इसके लिए आपको बस इतना ही करना है कि उस दिए गए वर्ष को चार से या 400 से विभाजित करके देखना है। कट जाए पूरा पूरा, यानी विभाजित हो जाए पूरा पूरा, तो वो लीप वर्ष है, और पूरा पूरा विभाजित नहीं हो रहा है तो वो साधारण वर्ष है। बस आपको ध्यान इतना ही रखना है कि उस दिए गए वर्ष को कब आपको चार से विभाजित करके चेक करना है और कब 400 से विभाजित करना है। तो बहुत आसान सी बात है। देखिए चार एकदम हल्का फुल्का है, तो बाकी सभी वर्षों को चार से कटाइएगा, सिर्फ जिस साल के अंत में डबल जीरो दिखाई दे उसको ही 400 से कटाना है। जिस वर्ष के लास्ट में डबल जीरो दिखाई दे उसी को डबल जीरो वाले से कटाना है। जैसे 1600 ईस्वी किससे कटाएंगे, तो इसके लास्ट में डबल जीरो दिख रहा है तो 400 से। अगर 1901 लिख दे किससे कटाएंगे, इसके लास्ट में डबल जीरो नहीं दिख रहा है तो चार से। यानी जिस अंक के, जिस वर्ष के अंक के लास्ट में डबल जीरो दिखाई दे उसे डबल जीरो वाले यानी 400 से कटा के चेक करिएगा, कट जाए तो लीप वर्ष, नहीं कटे तो साधारण वर्ष। अगर लास्ट में डबल जीरो नहीं है जिस वर्ष के, उसको आप चार से कटाइएगा, कट जाए लीप वर्ष, नहीं कटे साधारण वर्ष। अभी भी अगर नहीं समझ में आया हो तो भी कोई बात नहीं, अब हम लोग इसे उदाहरण से समझेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा। अब दिया गया ये साला जो वर्ष है इसे आपको बताना है कौन सा साधारण वर्ष है, कौन सा लीप वर्ष है। तो आप इतना समझ ही गए हैं कि हमें या तो चार से कटाना है या 400 से कटाना है। कट जाए तो लीप वर्ष, नहीं कटे तो साधारण वर्ष। अब बस इतना ही आपको दिमाग में फिट करना है कि कब हमें चार से भाग देना है, कब हमें 400 से। तो देखिए अब 1600 ईस्वी जो है ये, तो आपको कोई पूछ रहा है कि 1600 ईस्वी साधारण वर्ष है या लीप वर्ष है, यानी प्रश्न में जरूरत पड़ रही है जानने की कि साधारण वर्ष है कि लीप वर्ष है। साधारण वर्ष होगा तो फरवरी 28 दिन जोड़ेंगे, लीप वर्ष होगा तो फरवरी में 29 दिन जोड़ेंगे। तो 1600 के लास्ट में यहाँ पे डबल जीरो दिख रहा है, तो बटे में चार से नहीं डबल जीरो वाले को डबल जीरो वाले से, यानी कि 400 से कटा के चेक करेंगे तो डबल जीरो से डबल जीरो, चार चौके सोलह, यानी पूरा पूरा विभाजित हो गया, यानी ये क्या है, तो लीप वर्ष है। अब 1650 इसमें एक ही ज़ीरो है, यानी कुल मिला के डबल ज़ीरो नहीं है, तो इसको किससे कटाएँगे? चार से कटाएँगे। तो बताया गया कि अंतिम दो अंक अगर चार से कट जाता है तो ये पूरा पूरा अंक भी चार से कटता है, तो दो ही अंक कटा के देख लीजिए, चार एक एम चार, एक बच गया, अब यहाँ पे दस हो गया, यानी कि चार दूना के आठ, ये नहीं कटा पूरा पूरा, यानी कि ये क्या है? तो ये आपका है साधारण वर्ष, ये साधारण वर्ष है आपका। अब 1640 को किससे कटाएँगे? तो डबल ज़ीरो नहीं है इसलिए चार से कटाएँगे, चार चौके सोलह। अब या कुल मिला के ये देख लीजिए कि अंतिम अंक चार दहिया में चालीस जो है ये चार से कट जा रहा है, तो ये पूरा पूरा अंक ज़रूर चार से कटेगा, यानी कुल मिला के ये क्या है? तो लीप वर्ष है। अब सत्रह सौ, इसके लास्ट में डबल ज़ीरो है, यानी कि चार से नहीं विभाजित करेंगे बल्कि चार सौ से, तो डबल ज़ीरो से डबल ज़ीरो और चार से सत्रह कटेगा नहीं, यानी कि ये साधारण वर्ष है। लेकिन अगर गलती से आप इसे चार से कटा के चेक करेंगे तो मैंने बताया था जिस वर्ष के लास्ट में डबल ज़ीरो रहता है वो चार से ज़रूर कटता है, तो ये कट जाएगा, और कटने का मतलब आप समझेंगे कि लीप वर्ष है सत्रह सौ ईस्वी, जबकि ये साधारण वर्ष है। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान देना है कि किसको आपको चार से कटाना है और किसे चार सौ से। अब यहाँ पे देखिए बीच में डबल ज़ीरो है, मैंने जानबूझ के ऐसा उदाहरण लिया है ताकि किसी तरह का कोई कंफ्यूजन न रह पाए। बीच में डबल ज़ीरो, इसका मतलब ये नहीं कि आप चार सौ से कटा देंगे। मैंने बताया था कि किसी भी वर्ष के अंत में डबल ज़ीरो रहना चाहिए, न कि बीच में। तो इसे आप किससे कटाएँगे? चार ही से। और मैंने बताया कि अंतिम दो अंक अगर चार से विभाजित हो जाए तो विभाज्यता का नियम है मैथ में कि पूरा पूरा वो अंक चार से ज़रूर विभाजित होता है, यानी कि चार एक चार कट जाएगा, यानी कि ये चार से पूरा विभाजित होने वाली संख्या है 2004, यानी ये क्या है? कट गया, यानी कि लीप वर्ष है। इक्कीस सौ के लास्ट में डबल ज़ीरो है, यानी इसे हम चार सौ से कटाएँगे। डबल ज़ीरो से डबल ज़ीरो, चार छह के चौबीस, यानी चार से नहीं विभाजित होगा, चार सौ से नहीं विभाजित होगा, यानी कि ये क्या है? साधारण वर्ष है, यानी तीन सौ पैंसठ वाला दिन है। साधारण वर्ष से हमारा मतलब बस इतना ही है कि ये तीन सौ पैंसठ दिन वाला साल है। लीप वर्ष बस हमारा इतना ही मतलब है कि ये पता चल जाता है कि ये तीन सौ छियासठ दिन वाला वर्ष है। साधारण वर्ष से हमें यह पता चल जाता है कि इसमें हम फरवरी में 28 दिन गणना करेंगे, लीप वर्ष है तो फरवरी में हमें 29 दिन की गणना करनी होती है। इसमें तीन ज़ीरो है तो ये नहीं सोचना है कि दो ही ज़ीरो में 400 से भाग देना है, दो से ज्यादा भी ज़ीरो है तो हम इसे 400 से ही भाग देंगे। डबल ज़ीरो से डबल ज़ीरो चार पचे बीस, यानी ये भी चार से कट जाएगा, 400 से कट जाएगा, यानी ये क्या है? लीप वर्ष है। अब उन्नीस सौ नब्बे की चेक करना है तो किससे कटाएँगे? एक ज़ीरो है तो हमें चार ही से कटाना है, तो बस नब्बे को कटा के चेक कर लीजिए, चार दुना के आठ, चार दुना के आठ, यानी नहीं कटा ये पूरा पूरा, यानी कि ये क्या है? साधारण वर्ष है। तो अब तक आप समझ चुके होंगे साधारण वर्ष और लीप वर्ष कैसे चेक करते हैं।
तो अब हम लोग देख लेते हैं कुछ प्रतियोगी परीक्षाओं में इससे प्रश्न भी डायरेक्ट पूछा जाता है, लीप वर्ष साधारण वर्ष है। विशेषता पूछा जाता है दिए गए वर्षों में कौन लीप वर्ष है, कौन लीप वर्ष नहीं, कौन साधारण वर्ष है, कौन साधारण वर्ष नहीं है। तो देखिए तमिलनाडु के पुलिस कांस्टेबल परीक्षा में प्रश्न पूछा गया, निम्न में से लीप लीप ईयर कौन सा है? तो आप आसानी से सब समझ चुके हैं। उन्नीस सौ लीप वर्ष पहले है कि नहीं, इसको चेक करिए। तो इसके लास्ट में डबल ज़ीरो दिख रहा है, तो इसे किससे कटा के चेक करेंगे? चार सौ से, नौ की चार से। डबल ज़ीरो से डबल ज़ीरो, चार चौके सोलह, चार पचे बीस, यानी कुल मिला के पूरा पूरा विभाजित नहीं होगा। यानी ये हमारा क्या है, आंसर नहीं है, बल्कि ये हमारा साधारण वर्ष है। अब हम लोग इसको देखते हैं, इसमें भी डबल ज़ीरो है, तो इसमें हम लोग 400 से विभाजित करेंगे। ऐसा लिखना नहीं पड़ेगा, आप मुझे ही देखते देखते समझ जाएँगे कि चार से कटाना है या 400 से कटेगा कि नहीं कटेगा, ये भी आप समझ जाएँगे, क्योंकि मैथ आप अच्छी तरह से लगाते हैं। यानी कि नहीं कटेगा, यानी ये भी क्या है, साधारण वर्ष है। अब इसके लास्ट में डबल ज़ीरो है, बल्कि कहिए कि तीन ज़ीरो है, तो मैंने अभी बताया था दो या दो से ज्यादा ज़ीरो हो तो आपको चार ही सौ से कटाना है। रटने का आसान बिल्कुल तरीका है। हल्के वजन वाले को कुश्ती में हल्के वजन वाले से और भारी वजन वाले को भारी वजन से लड़ाया जाता है। तो जब डबल ज़ीरो वाला दिखेगा अंक तो हम उसे बड़े अंक से यानी 400 से ही कटाएँगे, और डबल ज़ीरो नहीं दिख रहा है यानी हल्का है यानी हम उसे चार से कटाएँगे। इस तरह से आसानी से आप समझ सकते हैं कब चार से और कब 400 से कटाना है। डबल ज़ीरो से डबल ज़ीरो, चार पचे बीस, यानी कि कट जाएगा, यानी यही हमारा आंसर है, यही जो है वो लीप वर्ष है। अब अगला चेक करने की जरूरत नहीं, फिर भी हम लोग चेक कर ले रहे हैं। इसको किससे कटाएँगे? चार से। तो चार तिहाई बारह होता है और चार चौके सोलह होता है, यानी ये भी पूरा पूरा कटेगा नहीं, यानी हमारा आंसर हो जाता है सी। एक और प्रश्न देखिए, उत्तर प्रदेश पुलिस की परीक्षा की हम लोग तैयारी कर रहे हैं। देखिए 2009 में यह प्रश्न पूछा जा चुका है, कौन सा वर्ष अधिवर्ष, इसी प्रश्न की साथ में बात कर रहा था, लीप वर्ष है, इसमें अधिवर्ष यानी कि अधिक वाला वर्ष, तीन सौ दिन वाला वर्ष कौन सा है, यानी लीप वर्ष कौन सा है। इसको किससे कटाएँगे? चार से, तो चार दूनी के आठ नहीं कटेगा, यानी ये हमारा आंसर नहीं है, क्योंकि हमें लीप वर्ष पता करना है। इसमें अंतिम अंक चार से कटाते हैं, चार एक एम चार अड़तीस होगा, चार नौ छत्तीस, यानी ये भी नहीं कटेगा, यानी ये भी हमारा साधारण वर्ष लीप वर्ष नहीं है। ये लास्ट में डबल चार है तो चार है तो चार एक एम चार कट जाएगा, यानी पूरा पूरा अंक चार से जरूर कटेगा, यानी यही हमारा आंसर हो जाता है, आंसर हो गया सी, और ये चार से नहीं कटेगा। निम्न में से देखिए इसी प्रश्न को कैसे घुमा के पूछ रहा है, निम्न में से किस वर्ष में फरवरी के महीने में उनतीस दिन नहीं थे? तो फरवरी के महीने में उनतीस दिन नहीं थे, इसका मतलब क्या पूछा जा रहा है, यानी कि उनतीस दिन नहीं है फरवरी में, यानी कि कौन सा वर्ष साधारण वर्ष है।
किस वर्ष फरवरी के महीने में उनतीस दिन नहीं थे? उनतीस दिन नहीं थे, यानी इसमें साधारण वर्ष पूछा जा रहा है। तो ये तो 400 से 400 से कटाएँगे तो ये आराम से चार पांच बीस कट जाएगा, यानी ये क्या है, लीप वर्ष है। ये लास्ट में चार है तो ये भी चार से कट जाएगा, यानी ये भी क्या है, लीप वर्ष है। ये अंतिम दो अंक कटा के चेक करते हैं हम लोग, चार दूना के आठ, एक बच गया, यानी सोलह, चार चौक सोलह, यानी ये भी कट जाएगा, यानी ये भी क्या है, लीप वर्ष है। इसको भी हम लोग चार से कटाएँगे तो अब वैसे एक ही बचा तो यही आंसर होगा, चार एक एम चार और दो बचा तो छब्बीस, तो छब्बीस अब चार से विभाजित नहीं होगा, यानी कुल मिला के यही हमारा साधारण वर्ष है। यानी उन्नीस सौ छियासठ ही ऐसा साल है जिसमें फरवरी उनतीस की नहीं होगी बल्कि अट्ठाईस की होगी, इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाता है, हमारा आंसर हो जाता है डी। एक और प्रश्न देख लेते हैं चलते चलते, निम्न में से कौन सा लीप वर्ष है, डायरेक्ट पूछ दिया है। तो अंतिम अंक, अब बीच में डबल जीरो है तो ये आप नहीं करिएगा गलती की चार सौ से कटाइएगा, अंत में डबल जीरो चाहिए, बीच में नहीं, यानी इसे हम चार ही से कटाएँगे। तो अंतिम दो अंक सिर्फ कटा के चेक कर लीजिए विभाज्यता के नियम के हिसाब से, तो चार से नौ विभाजित नहीं होगा, कुल मिला के ये क्या है, साधारण वर्ष है। अंत में दस है तो चार से ही कटाएँगे इसको क्योंकि डबल जीरो नहीं है अंत में, तो चार दूना आठ होता है, दस नहीं होता है, यानी ये भी क्या है, साधारण वर्ष है। अंतिम ये ग्यारह है तो चार से विभाजित नहीं होगा तो ये भी हमारा साधारण वर्ष है। ये लास्ट में बारह है तो यानी चार से कट जाएगा, चार तीन बारह पूरा पूरा, यानी पूरा अंक भी चार से जरूर कटेगा दो हजार बारह। अब अगर आपको कंफ्यूजन हो तो आप पूरा ही पूरा अंक चार से कटा के चेक कर लिया करिए तो भी आपको पता चल जाएगा, यानी कि यही हमारा लीप वर्ष है, हमारा आंसर हो जाता है डी। तो दोस्तों आज का एक छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, और अभी तक आपने अपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यूपी पुलिस की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।